नमस्कार, मेरा नाम आलोक है, आप Live Cities देख रहे हैं। आज तारीख है 24 मई, सुबह की पहली खबर आपको बताने जा रहे हैं और जो बड़ी खबर निकल के आ रही है वो Rajya Sabha चुनाव से जुड़ी हुई है। आज से नोटिफिकेशंस जारी हो रहे हैं, आज से नामांकन की प्रक्रिया जो है वो शुरू हो रही है। पांच सीटों पर Bihar में Rajya Sabha के लिए चुनाव होना है। दो सीटें RJD के कोटे में, दो सीट बीजेपी कोटे में और एक सीट जो है वो जेडीयू के खाते में जा रही है। लेकिन RJD की ओर से जो बड़ी खबर निकल के आ रही है, शरद यादव का नाम जो चल रहा था कि वो फिर से Rajya Sabha जा सकते हैं, शरद यादव फिर से Rajya Sabha नहीं जा रहे हैं। इस वक्त की बड़ी खबर निकल के आ रही है। देखिए, आज से नामांकन की प्रक्रिया शुरू है। RJD की ओर से जो संभावित उम्मीदवार है उसमें मीसा भारती का नाम भी कंफर्म चल रहा है, लेकिन विश्वस्त सूत्रों के हिसाब से जो खबर निकल के आ रही है, विश्वस्त सूत्र जो हमारे खबर बता रहे हैं, कंफर्म खबर है, पक्की खबर है, शरद यादव को RJD के सिंबल से फिर से Rajya Sabha नहीं भेजने का फैसला ले लिया गया है और यह फैसला खुद लिया है राजद सुप्रीमो लालू प्रसाद यादव ने। देखिए, शरद यादव की काफ़ी उम्र हो चुकी है, उम्र में वो लालू प्रसाद यादव से बड़े हैं, लेकिन शरद यादव क्या फिर से Rajya Sabha जाएंगे, इस बात पर सस्पेंस जो है वो बरकरार था। लेकिन लालू प्रसाद यादव से कल देर शाम को उनकी मुलाकात हुई है। कुछ तस्वीरें निकल के आई हैं, तस्वीरें देखिए, लालू प्रसाद यादव से मुलाकात हुई है, शरद यादव मिलने पहुंचे थे मीसा भारती के सरकारी आवास पर, जहां पर लालू प्रसाद यादव फिलहाल रह रहे हैं। तबीयत उनकी ठीक लग रही है और शरद यादव के उम्मीदों को निराशा हाथ लगी है। शरद यादव Rajya Sabha नहीं जा रहे हैं। अब आगे लालू प्रसाद यादव क्या करते हैं ये देखना होगा, क्योंकि हाल ही में उनकी पार्टी का विलय हो गया था RJD के अंदर, उन्होंने खुद किया था। तेजस्वी यादव ही नेतृत्व कर सकते हैं, उन्होंने ये बड़ी बात कही भी थी। एक बड़ा कार्यक्रम हुआ था दिल्ली में जिसमें तमाम बड़े नेता जो हैं वो शिरकत करने पहुंचे थे और शरद यादव की उम्मीदों को झटका लग रहा है, शरद यादव नहीं जा रहे हैं। देखना यह होगा कि जेडीयू और बीजेपी का हाल क्या है, क्योंकि वहां पर भी आज से सियासी हलचलें जो है वो शुरू होंगी। कल देर शाम को बीजेपी के बड़े नेताओं की बैठक भी हुई थी। बीजेपी से कौन-कौन से वो नाम हैं जो फिर से Rajya Sabha की ओर बढ़ चले हैं, क्या सतीश चंद्र दुबे फिर से Rajya Sabha जा रहे हैं, जेडीयू में क्या होगा, आरसीपी सिंह पर क्या फिर से नीतीश कुमार भरोसा जताएंगे, ये देखना होगा। क्योंकि देखिए, अब जो बात है वो स्पष्ट रूप से सामने निकल के आ रही है और अब काफ़ी कम समय बच गया है। और बड़ी खबर यह है कि अगले 24 घंटे के अंदर लालू प्रसाद यादव भी Bihar आ सकते हैं अपनी बिटिया मीसा भारती के साथ। मीसा भारती जो कि मौजूदा समय में Rajya Sabha की सांसद हैं, एक बार फिर से RJD की ओर से वो Rajya Sabha जा रही हैं। इस बात पर भी लगभग लगभग मुहर लग चुकी है। कंफर्म सूत्रों के हवाले से जो खबर निकल के आ रही है, लालू प्रसाद यादव Bihar आ रहे हैं। सीबीआई की जो रेड हुई थी हाल ही के समय में, कुछ दिन पहले ही, क्या उस पर वो कुछ कहेंगे? दूसरे उम्मीदवार का नाम, वो नाम कौन है, दूसरे उम्मीदवार के नाम का क्या वो जल्द ऐलान करेंगे, ये भी देखना होगा। क्योंकि लालू प्रसाद यादव जब Bihar आ रहे हैं तो सब कुछ पार्टी में ऑल is well रहे, सभी को साथ लेकर चलें, ये उनकी कोशिश होगी। और लालू प्रसाद यादव राजनीति के बड़े धुरंधर, उनकी बोली के हुंकार से ही विरोधी चित्त हो जाया करते हैं। ऐसे में लालू प्रसाद का Bihar आना एक बार फिर से सियासी हलचल को बढ़ाएगा। नीतीश कुमार इन दिनों जाति जनगणना को लेकर के काफ़ी ज़्यादा अलर्ट हो चुके हैं। उन्होंने कह दिया है कि जाति जनगणना होगी, जल्द ही सर्वदलीय बैठक बुलाई जानी है। तो ऐसे में लालू प्रसाद का Bihar आना, मीसा भारती का फिर से Rajya Sabha जाने का फैसला हो जाना, ये बहुत कुछ बता रहा है। दूसरे नाम पर कौन होगा, दूसरे नंबर पर कौन होगा, उस नाम पर सहमति क्या तेजस्वी यादव की भी होगी? तेजस्वी यादव भी जल्द पटना आ रहे हैं, लंदन गए हुए थे, वहां का कार्यक्रम समाप्त हो चुका है, एक बड़े कार्यक्रम में शिरकत करने पहुंचे थे। कार्यक्रम समाप्त होने के बाद वो भी अब भारत लौट रहे हैं, Bihar जाएंगे। बहरहाल आप Live Cities का बने रहें, हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें, साथ साथ Facebook पेज भी लाइक करें। धन्यवाद।